azam khan को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने जा रही है। जमीन हड़पने के नए मामले को लेकर यह सुनवाई होगी। पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने दरअसल आपको बता दें कि असंतोष जताया था। सीतापुर जेल में बंद है azam khan, तो देखिए बड़ी राहत azam khan को मिली इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ से, लेकिन देखिए एक और शिकायत के बाद उनके जेल से बाहर आने के रास्ते पर रोक लगती हुई नजर आ रही है। दो साल से वो जेल में बंद है, उनकी तरफ से याचिका दायर की गई थी, जमानत याचिका, और लगातार अब देखिए कि उनको कोर्ट की तरफ से, इलाहाबाद कोर्ट की तरफ से राहत तो मिली, लेकिन एक और शिकायत दर्ज की गई उनके खिलाफ और उस पर देखिए आज सुनवाई होने जा रही है। कहीं ना कहीं ये अब सवाल खड़ा हो चुका है कि जमानत तो मिल चुकी है, लेकिन अब क्या होगा आगे? इस जो शिकायत की गई है उस मामले में अब कोर्ट की तरफ से क्या कुछ फैसला सुनाया जाएगा? ओम पांडे ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। सीधा रुख ओम पांडे का करेंगे और जानकारी लेंगे। ओम, देखिए इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ से बड़ी राहत azam khan को मिली। दो साल का समय वो जेल में बंद हैं और उनकी तरफ से याचिका दायर की गई और अब देखिए राहत तो मिली, लेकिन एक और शिकायत में अब बाहर आने का रास्ता अभी तक उस पर ऐसा लग रहा है कि आ, सवाल अभी भी बना हुआ है, बाहर आएंगे या नहीं आ पाएंगे?
देखिए, ये फैसला तो कोर्ट करेगा कि आखिर क्या azam khan को जो सहूलतें हैं वो मिलने वाली हैं या नहीं मिलने वाली। लेकिन एक बात बिल्कुल साफ है, एक तरफ जहां उनकी जो जमानत याचिका पर कल जहां मोहर लगी, लेकिन दूसरी तरफ जो है एक वादी ने और एक एप्लीकेशन वो कोर्ट में डाल दी और इसके बाद अब इस मामले को लेकर भी सुनवाई होगी।
हम्म
लगातार जो है लंबे समय से, यानी लगभग दो साल से अधिक समय से जो है वो सीतापुर जेल में बंद हैं और ऐसे में उन पर जो भी तमाम केस दर्ज किए गए थे उन पर लगातार सुनवाई हुई और अधिकतर मामलों पे उन्हें लगभग लगभग जमानत मिल चुकी है। लेकिन जिस तरह से लगातार राज्य सरकार की तरफ से माननीय हाईकोर्ट में जो है वो इस बात को लेकर के जिस तरह से तमाम बातें रखी गई थी और इस बात को कहा गया था कि संत शत्रु संपत्ति मामले पर उनके पास कुछ और जानकारी है जो कोर्ट के सामने प्रस्तुत करना चाहते हैं। यही वजह है जब कोर्ट के सामने वो तमाम जानकारियां प्रस्तुत की गई और, और ऐसे में जिस तरह से सर्वोच्च न्यायालय ने इस हाईकोर्ट के इस फैसले को लेकर के जो फैसला जमानत के लिए लेना चाहिए था उसको फैसले को सुरक्षित रख लिया था और सर्वोच्च न्यायालय ने असंतोष व्यक्त किया। यही वजह है कि कोर्ट ने जब कल सुनवाई की और azam khan को बड़ी मोहलत मिली कोर्ट से और साफ तौर से उन्हें जमानत मिल गई। लेकिन दूसरी तरफ लगातार जिस तरह से मुश्किलों का दौर है वो azam khan का कम होने का नाम नहीं ले रहा। आज इसी मामले को लेकर जो अन्य एक याचिका जो है, माफी चाहता हूं, एक पत्र जो है वो कोर्ट के सामने, शिकायती पत्र वो कोर्ट के सामने प्रस्तुत किया गया है।
हम्म
उस मामले पर भी आज सुनवाई होगी और सुनवाई के बाद क्या अहम रहता है, क्या जो है जो जो शिकायती पत्र है उसमें क्या क्या महत्वपूर्ण बिंदु हैं वो रखे गए हैं, उन पर क्या जो है एग्रीमेंट होता है कोर्ट के माध्यम से, और आजम खां की तरफ से वकील जो है वो किन किन बातों को रखते हैं, इन पर सबकी निगाहें हैं। और सबसे बड़ी बात है सत्तासी ऐसे केस हैं जिसमें छियासी में उन्हें जमानत मिल चुकी है। लगातार जो है उन पर जो चाहे निचली अदालत हो, हाई कोर्ट हो, सर्वोच्च न्यायालय हो, उन तमाम केसों को कोर्ट में ले जाया गया और उसके बाद लगातार उन्हें कहीं ना कहीं सहूलत मिली। एक सबसे बड़ा महत्वपूर्ण जो केस था वो शत्रु संपत्ति का, जिस पर भी उन्हें मोहलत मिल चुकी है।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं एक तरफ जहां कोर्ट के माध्यम से उन्हें जमानत मिल चुकी है, लेकिन दूसरी तरफ उनकी मुश्किलें हैं वो कम होने का नाम नहीं ले रही हैं।
हम्म। जी।
ऐसे में सभी की निगाहें रहेंगी, अगर इस शिकायती पत्र के बाद अगर उन्हें राहत मिलती है तो कहीं ना कहीं आजम खां बाहर आएंगे और बाहर आने के बाद सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश में दो हज़ार चौबीस का चुनाव है, उस दृष्टिकोण से भी। और सबसे बड़ी बात यह है कि शिवपाल यादव, आजम खां सहित कई बड़े दिग्गज नेता अपने स्टैंड कर चुके हैं, यानी स्टैंड समाजवादी पार्टी से कर चुके हैं और उन्होंने साफ तौर से साफ तौर से देखा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है।
हम्म। बिल्कुल।
तो एक तरफ जहां उत्तर प्रदेश की सियासत है, एक मुस्लिम चेहरे के तौर पर अगर आजम खां की बात कही जाए, बड़े चेहरे के तौर पर उन्हें जाना जाता है, समाजवादी पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक हैं और बड़े चेहरे के तौर पर उत्तर प्रदेश में उनकी सियासत रही है।
हम्म। जी।
तो एक तरफ जहां वो मुश्किलों के दौर में गुजर रहे हैं, दूसरी तरफ अगर बात करें तो बाहर उनकी सियासत को लेकर लगातार तमाम सुर्खियां चल रही हैं।
हम्म।
ऐसे में सभी की निगाहें रहेंगी कि जल्द से जल्द जो आजम खां को इन तमाम जो शिकायती पत्र हैं या तमाम जो कोर्ट के मुकदमे हैं उनसे कहीं ना कहीं जमानत मिले और वो बाहर आए। बाहर आने के बाद आने वाले समय में उत्तर प्रदेश में एक राजनीतिक में एक दृष्टिकोण से क्या अहम रहने वाला है, ये तमाम चीज़ें सामने रहने वाली हैं।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए जनतंत्र टीवी ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।